कि दूस्टो आज आम आपको बताने जा रहे हैं डिडाउट प्लीट पैने कठिंग ठीक है डिलाउट प्लीट की पैन कठने होती है अप यह का दोस्तो बहुत अच्छा होता है तो दोस्तों यह मेजरमेंट है चलिए सुरू करते हैं दोस्तों बिडाउट प्लीट कटिंग पैन कटिंग ठीक है दोस्तों पूरी लंबाई है 41 इंच ठीक है पूरी लंबाई है पूरी वन इंच इसको मैं सम लाइन मार ले रहा हूं ठीक है पहले एक आप कटिंग करेगा इस किनारे से मैं आपको बताने के लिए यहांसे कर रहा हूं ठीक है कि पैपरिक कटिंग करेंगा आप तो किनारे से लिए इस पैंड की लंबाई है 41 इंच ठीक है दोस्तों तो अब इसमें क्या करेंगे 41 जिसमें बेल की हाइठ है धेर इंच दोस्तों बेल की हाइठ है डेर इंच तो 41 में हम डेर इंच मैने साथ ठीक है आप क्या करेंगे जोस्तों मा लेजिए यह हमारा मेंल लाइन है इसमों ये मंHour नाइन इस में में जाएंगा जो एक सैंद्र एक वॉट ये नियुन का एक करेंगे यहीं पहले दरंस धाका रखेंगे मतलब केवश validity निकाल बहर कमर का पत्तर ठीक है बिल्ट अब यहां से हम कि 41 इन माप लेते हैं यह हमारा आया 41 इन ठीक है दोस्तों हम इसको कि सम रेखा मार ले रहे हैं यह देखें इस तरीके से अब इसको सम रेखा मार ले दोस्तों ठीक है पूरी लंबाई में माइनस डेढ़ हिंज का जो बेल्ट रहेगा वो घटा देंगे प्लस यहां माया पकड़ लेंगे जो आएगा यहां पर हम उसका मेजर्मेंट रख लेंगे यहां से यहां ठीक है अब उसके बाद दोस्तों क् इसका इनसिम जिसको गिदरी भी बोलते हैं इनसिम की लंबाई है 29 इंच 29 इंच तो हम नीचे से मापेंगे इनसिम यह देखें 29 इंच दोस्तों यह यहां पर आ गया यह आ गया 29 इंच प्लस पाव इंच माया ठीक है प्लस पाव इंच माया यहाँ प संगर्फा है, यहां से गिदडरी की लंबाई मापेंगे, आप से पकड़ सकते हैं जो आपको मार्जिन लेना है ठीक है हमने यहां पर वन पोर रख था है अब दोस्तों इसका नीका मार्किन करेंगे नीका क्या करते हैं दोस्तों यह इभी एकदम सिंपल है पुल लेंद का हैट यहां पर आया है यह नीका लंबाई है ये स्वरिंजं की है ये दोनों का जो आधा होएगा माल celebrated 39 है तो साड़े चौदा हो गया आधा इससे दो इंच उपरा साड़े 14, 15, 16 तो दो इंच उपर थेंगे दो इंच उपर हम नीका लाइन मार देंगे दो इंच उपर इदेखें किस तरीके से हम इसको दो इंट उपर ये नीका लाइन हो गया दोस्तों ठीक है नीका लाइन हो गया ये हमारा हो गया इंसिम लंबाई जो थाए भी हो गया ठीक है अब इसमें हम दोस्तों क्या करते हैं दोस्तों अब हम सिट का मार्किन करेंगे ये ये विडाउट प्लीट की पैंड कटिंग है विडाउट प्लीट की तो हम सिट का मार्किन करेंगे शिट है दोस्तों 36 इंच थीक है सिट है 36 इंच तो 36 का चौथा भाग ठीक है 36 का चौथा भाग हो जाएगा दोस्तों 9 इंच हम इसको आधा इंच लूजिंग देंगे नव रख साडै नव इंच रख दे रहें ठीके दोस्तों साडै न नव इंच यहां पे आ गया सिर तो शाडै नव रख दिया अब इस लाइन को हम हम सिधा कर लेंगे दोस्तों इस लाइन को हम सिधा कर ले रहे हैं कि इसको स्क्वेर बना देंगे इसको स्क्वेर मतलब यहां से सिट का चौता भार प्लस आधाइन बिडाउट प्लीट की पैंड कटिंग है यह तिक है अब इसके आगे हम लेंगे सिट का 12वाँ भाग minus one inch ठीक है शिट का 12वाँ भाग minus one inch तो 36 इन शिट है उसका 12वाँ भाग होगा दोस्तों थीन इंच ठीक है हम इस में से minus one inch कर देंगे हो जाएगा दो इंच इस तरीके से यह हो जाएगा दोस्तों डुझ इंच, ठीक है, जहां रखिए, without plate का है, इसमें sit का बारावाववावक sourd dış, एक इंच करेंगे, जो भी आएगा, यहां पर हम रग देंगे, ठीक है, दोस्तों, यह हो गया, उसके बाद, क्या करते हैं, यहां जो sit का बारावाव भाव क्वे करते हैं सिट का बारावां भाग होता है दोस्तों तीन इंच कि यह आपका यहाँ पर हीप का मेजरमेंट राएगा होगा है ठीक है कि इबिक लाइन मार दिया कि उसके बाद दोस्तों कि हम यहाँ से आधा इंच अंदर लेंगे और तो अब फारमूले को दोस्तों खऴे याद रखिए गा कर jewel यहीं रहेगा है कंसा भी रहे इस ये पायंट को मिलाके सीधा मार देंगे इस तरीके से यह आधा बंदर लिया और यह पॉइंड मिला कि यह इस तरीके साम इसको लाइन मार्किन करेंगे यहां से वेश्ट है 30 वेश्ट है 30 तो वेश्ट का चौथा भाग होएगा ठीक है वेश्ट है 30 वागे 4 करेंगे आएयगा 7.5 इंच पलस 20 मतलब 8 इनच का ठीक है यह होगया अमारा यहां से यहां कमर का मेजेमेंट कमर का चौथा भाग पलश 20 एनच यहां जिमापिंग मैंगे दोस्तों ठीक है यह लेलिया यह मार्किन धार रख सुच यह होगया हमारा वेश्ट का तो इसको हम इस तरह से यहां मिला ले रहे हैं ठीक है यहां मिला दिये उसके बाद दोस्तों हम क्या करते हैं इसका सेंटर निगाल लेते हैं इसका सेंटर है दोस्तों यह टोटल है साड़े ग्यारा इंच साड़े ग्यारा का सेंटर होगा दोस्तों मतलब पौने छे इंच ठीक है 5.75 पौने छे इंच यह हो गया हमारा सेंटर ठीक है पौने छे यहां पर पौने छे लगा दिया यहां से पौने छे और यहां से पौने छे ले लेंगे ठीक है उसके बाद बॉटम पे भी वही लेंगे पौने छे इन इस तरीके से ठीक है अब हम इसको एक सीधी रेखा मार लेते हैं सिधा लाइन लेखिए कि अधिक है इसको हम सिधा लाइन माग लिए ठीक है दोस्तो कि इसके बाद दोस्तो हम कि बॉटम ओपनिंग का मेजर्मेंट रखेंगे बॉटम ओपनिंग का मेजर्मेंट दोस्तो है इसको आधा यहां पर रखेंगे आठ इन्च मतलब चार इस तरफ चार इस तरफ जया रखें तो हो जाएगा यह आठ इन्च को खम्यां रख लेते हैं चार यहां पर लिखेंगे इस तरीके पर बॉटम है 6 रहिंट इसका आधा रखेंगे चार इस तरफ चार इस तरफ तीक है अब हम इस पर फिलाईन मारेंगे इस में तीक है घुटने का मेजर्मेंट नहीं है आप ले सकते हैं लेकिन यह इस्टेट- मेजर्मेंट इसके लिए हमने आप गुटना नहीं लिए आए से गुठने का आधा 14 राग इधर इस तरीके से ठीके दोस्तो को एक जो अन्दर यहां से 15 अंदर निगा करेंगे 15 अंदर मांक करेंगे यह लाइन से ये पौनाई जो अंदर है एक इस्टेट पट्टी मारेंगे सिधा पट्टी इस तरीके से ठीक है तो मेरे बड़ी पट्टी है नहीं मैं इससे निसान लगा ले रहा हूं हलके से इस तरीके से ये दोस्तों यहां पर आया हुआ है यहां पर आया हुआ ठीक है अब मै मैं इस से लाइन मार ले रहा हूं है यह हमने लाइन मार लिया है उसके बाद दोस्तों यह लाइन मारने के पट्ती की मदह से आपको यह नी के बराबर रक्के यहां पे जहां पर सेट हो रहा है सेट की आप उसको कि इस तरहिके से मिला दीजिये ठीक्ड है वह अ baik कि आप बिला दिए दीजिए हुगत ठीक है थे दोस्तों यह हो गया आप लाइन मार दिया हमने अब ये देखिए इसमें क्या करना है आपको इन लाइन में मिला दे रहा हूं यहाँ से यहाँ कितनी लंबाई आई वी है तो यहाँ से आप माप लेगे साधे चार है, यहां पर भी साधे चार इईज़ पर इस लाइन को हम सीरा कर देंगे, इस लाइन को यहां मिला देंगे यहां मिला देंगे जोस्तों यह इस तरीके से है ठीक है? ऐसे यहां पर और इस पट्टी की मदद से हम इसको भी यहां मिला देंगे जैसे यह देखिए यहां पर जो रखा हुआ था वही सेम आए गज़तों ठीक है आप इसको इस तरीके से मिला दीजिए और इसको अच्छे से आप सेव देके पर एक दम अप अपने हिसाब से ऑसे देके आप जो अच्छे सबस्शा आए रही सो सेट कर लिजिएगा यह तरीके से, यह तिक है, इस तरीका अच्छे से सेट कर ली जगा, अगर आपके पास नीका मेजरेमेंट आप नी रख लीजे यहां पर, ठीक है, नीका चाउथा भाग, चाउथा भाग, यहां से यहां टोटल आधा, ठीक है दुस्तों, यह हो गया मार्किन्स, उसके बाद हम उपर आ जाते हैं एक बार फिर यहां दोस्तो हम आधा इन थोड़ा सा ड्रॉप लेंगे और इस पट्टी की मदस्ति हम इसको भी एक शेव दे देंगे हलका न शिर्फ आधा इन दोस्तो यह ले लिए हमने और उसके बाद यह यहां से यहां दो इंच दूरी थ इसका आधा दो इंच का आधा होता है एक इंच इस कोने से हम इसको एक इंच की हम मार्किंग करेंगे और उसी कोने से हम देखें यहां इसे लगके यह कोना हमारा आ जाए कभर और इसको भुमा देंगे यह जरूरी है दोस्तो एक इंच यहां इसका जो रहेगा आधा यह आ आधा यहां का दूरी का आधा ठीक है यह आधा दो इंच है एक इसम ने लिया है देखिए ठीक है यह घुमा दिया कि दोस्तों यह हमारा फ्रंट तैयार हो गया ठीक है कि मैं इसको कटिंग कर दे रहा हूं और नीचे दोस्तों आप को जो को पूल्डिंग मार्जिन रखना है आप रखके कटिंग कर सकते हूं जो भी आपको रखना है 2.5 इंच तीक है हमने रेडी कर दिया है इसको हम कटिंग लाइन है दोस्तों देखिए यह और यह और यह इस तरह के से यह हमारा कटिंग लाइन है यहां बढ़ा देंगे पिरिद इसको यह हमने फ्रन्ट कटिंग कर दिया है देखिए यह हमने फ्रन्ट कटिंग कर दिया है अब हम इसको बैक कटिंग करेंगे यह पर दब में आएद है दोस्तों बैक कटिंग बता रहे हैं यह उसको इस मैं रख रहा हूं तोड़ा ऐस उंदर रखिएगा और यह बराबबर आप यह जो चैन्टर है मान लिजे आधाइंच अंदर ले लिया यहां से यहां का measurement कर लिजे मान लिजे साढ़ेच छेइंच आ रहा है यह center भी साढ़ेच छेइंच यहां पर भी आना चीए दोस्तों थीक है यहां से यहां जो भी दूरी आ है कपड़े के साथ यह line वही measurement करने मतलब सीधा होना चीए थीक है केड़ा नहीं होना चीए दोस्तों देकि इस तरीके-स हमने रख लिया है फ्रंट को फ्रंट को रख लिया है अब दोस्तों क्या करेंगे यह जितनी लाइन है हम थोड़ा आगे बढ़ा लेंगे इसको माले जितना इसे बढ़ा दिया और मॉटम के लिए भी थोड़ा बढ़ा दिया एक इस तरीक है और इसकी लिए भी लाइन बढ़ा लिए आगे इस तरीके से है कि यह Also किज इन्हें बढ़ा दिए है यहां फिर यहां पर हिए तो यहां कर दोस्तों यहां तो यहीं सेंगटर एगा इसलिए खाली हमको इwedज बढ़ाना इदर नहीं आप इस लिए थुड़ा इधर आएगा आव इसको कैसे गखते दुस्तों यहां पर दोस्तों मेजर्मेंट रखते हैं ठीक है यह दुखिए दोस्तों यहां से यह जो हमने फ्रेंड कटिंग किया हुआ है यहां से हमको मेजर्मेंट रखना है सिट का बारहवां भाग माइनस पौना इंच या एक इंच आपको लूजिंग या टाइट फिट के हिसाब से रखना है अगर आपको थोड़ा लूज चाहिए तो एक पौना इंच रखिए ठीक है टाइट चाहिए तो एक इंच रखिए तो यह आप अपने उपर रखिए लेकिन फिर भी पौना इंच या एक इंच रखना रहता है आपको माइनस ठीक है सि एक इंच माइनस करेंगे, दो इंच आएगा, ठीक है, हम यहाँ पर दो इंच रख दे रहे हैं, ओ आपकी चोईस है, पौणा इंच भी रख सकते हैं, माइनस, या एक इंच, या नहीं भी रखें, फ्रल लूज होएगा, ठीक है, यहाँ पर हम, सिट का बारावा भाग, माइन यहाँ रखना है दोस्तों, एक ही, ठीक है, यहाँ पर, यहाँ फ्रंट से, बैक के लिए एक ही, फ्रंट से, बैक के लिए सवाई, यहाँ पर सिट का बारावा भाग, माइनस, वन या पौना इंच, ठीक है, अब इस लाइन को मिला देंगे, ठीक है, दोस्तों, इस लाइन क को हम मिला दे रहे हैं किस तरीके से इसा मिला दिये एक को और इस पट्टी की मदद से हम इसको भी मिला दिये हैं यह हमारा हो गया अरो जब हम बैक का अका काटेंगे हाला या बैक सिट काटेंगे तो यहां से आधा इंच नीचे लेंगे ठीक है आधा इंच नीचे लेंगे या तो यह फ्रंड की लंबाई यहां से यहां है उतने इसको भी रखेंगे या तो आधाइज नीचे ले लो या तो जो फ्रंट का है उतना रख लो ठीक है हमने यहां से आधाइज नीचे ले लिया है ठीक है यह मार्किन कर दिया है अब हम सिट का कटिंग करते हैं दोस्तों सिट का कटिंग का कैसा है आपको को पता रहा हूं दिखिए यही में फस्ते हैं लोग दोस्तों कि सिट काटने के लिए दोस्तों हमको क्या करना रहेगा यह हमारा फ्रेंट है यहां से सिट का छटा भाग यहां पर लाइन मारेंगे यहां माक करेंगे तो सिट है छाय इन, चत्यस का छटा भाग हो गया छे इंच ठिक है श्तिसंद का छौवा भाग हो गया छे इंच यहां पर हमने एक माक कर लिया ठीक है यहां पर छून पर आपहेंगे और 9 पर है अब लाइन के लिए अगेरा देखे इस सीना जाइन मिला दिया हम यहां से दोस्तो एक लाइन मार लेंगे को फ्रॉंट के लिए इस तरीके लिए नहीं हूँ मैं इसको हटा दे रहे हैं आपको रिठाने ले ये हमने लाइंड मार दिया इस ततरीके ते त्रीके से पुंस के पॉयंट को दिया रखना है तो इस cish the line कहाँ आयोगा सित का छटवाग जो भी नहीं आएगा उस्के बाद इसके ऊपर दोस्तों हमको 7 पार रखना है तभाई स्वाइं चिरेइं तीक है हम यहां पर डेढ़िंज रखनें क्योंकि यह आधाइध डीप लिया है हम यहां पर इसको डेढ़िंज रखते हैं तरक डेढ़िंज इस लाइन चेज से डेढ़िंज हूपर लेंगे दूपरसाध तक dön चल्बाएं जिन फोपर और यहां से तीस भागे चार प्लस 1.5 हो गया 9 इंच ठीक है दोस्तों यह हो गया हमारा यहां पर आ रहा है ठीक है एक दम किनारे आ रहा है आप देख सकते हैं थोड़ा अंदर लेना चाहिए समझे ठीक है फिर यहां आ गया आप समझ दे और इस लाइन को हम सिधा कर दे रहे हैं इस तरीके से केयां कि देख यहां पर आ घ्यायर कि यहां पर आपना है सिट का अधि के सिट का चयुका ऑच्रावा प्लस डेडी जिसमें आपका पिछे का डाठ है त्प्लस मार्जिन है ठीक है यह हो गया और इस लाइन को हम DION तो सीधा कर देंगे देखिए यहां से मैच करके और इस लाइन को मैच कर देंगे इस बिंद को यह मैच कर दिया यह हमारा बैक का होगा ठीक है यह होगया उसके बाद भाला भी कर देते दो इस तरीके से कि यह कि यह होगया हमारा बैक ठीक है बाकी दोस्तों अब इसी लाइन पर हमको कटिंग कर देना है यह बैक का ठीक है और अब कि यह देखिए यहाँ पर भी कि यह हमारा दोस्तों सीट लाइन है यह फ्रेंट का सीट लाइन होता है यह बैक का यह क्रोस अला जब यह पहनने के बाद यह सीधा होता है दोस्तों यह यहाँ पर हम सीट का मेजरमेंट कर सकते हैं ठीक है दोस्तों शीट का आपको measurement बता रहा हुआ दोस्तों देखे जो हमने cutting किया आया है कि नहीं शीट उतना देखे ये front हो माप रहे है front है दोस्तों साधे 9 इंच यहाँ पे यहाँ ऊट रहा है न्व इंच ठीक है 3.99 और यहाँ पर भी इसके बाद साधे 9 ओड़ीनौ सुआथ फ्रंट्स अडें 9 आए हम यहां से बैक को मापेंगे आगे निकाल देंगे बैक यहाँ पर हमारा आया पॉइंट और यह बैक का लाइन एंद यह टोटल आ रहा है दोस्तो तो शाड़े 19 इंच, टोटल साड़े 19 इंच, आप फ्रेंड का मार्जिन और बैक का मार्जिन अगर निकाल देंगे तो डेढ़ हिंच मार्जिन जाएगा, एक एक सेंटिमीटर मार्जिन है इसके अंदर, ठीक है, तो वो डेढ़ हिंच जाने के बाद, साड़े 19 इंच आ रहा है, तो 18, 26 इंच अपना सीट आ गया दोस्तों, यह बिडाउट प्लीट का है, आप समझ गए, यह हमारा हो गया, मेजरिमेंट भी आ गया, बाकी यह आपका कटिंग है, इस तरीके से हम कटिंग कर सकते हैं, दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा, तो आ यहाँ पर मार्जिन है, दोस्तों, फिर भी आपको जाए तरलोग इस्ट्रा रखते हैं, आप इस्ट्रा रखके कटिंग कर सकते हैं, इस तरीके से, हमने यहाँ पर कहते हैं, मार्जिन है, यहाँ पर रेडि बना सकते हैं, फिर भी आपको इस्ट्रा रखना है, तो आप यह ठीक है हमसु कटिंग कर दे रहे हैं पूड़ कर दे रहे हैं गधुकतो प्षब शकान्यघ्ट कें झाफ़ल को tuition सभर हो यिंग जए गया रंट